C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। विज्ञान की ध्वनि पाठ्यपुस्तक, कक्षा आठ।
ऑडियो बुक विज्ञान, कक्षा आठ, अध्याय बारह, घर्षण, पृष्ठ संख्या 146 से पृष्ठ 156 तक। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय बारह, घर्षण, पृष्ठ 146। आपने ट्रैफ़िक सिग्नल पर कार अथवा ट्रक चालक को अपने वाहन को मंद करते देखा होगा। जब भी आवश्यक होता है, आप भी ब्रेक लगाकर अपनी साइकिल को मंद करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि ब्रेक लगाने पर वाहन मंद क्यों हो जाते हैं? केवल वाहन ही नहीं, कोई भी वस्तु जो किसी अन्य वस्तु के पृष्ठ पर गति कर रही होती है, उस स्थिति में भी मंद हो जाती है जब उस पर कोई बाहरी बल न लगाया हो। अंततः वो रुक जाती है। क्या आपने फर्श पर लुढ़कती गेंद को कुछ समय पश्चात रुकते देखा है? केले के छिलके पर कदम पड़ते ही हम क्यों फिसल जाते हैं? चित्र बारह दशमलव एक। किसी चिकने तथा गीले फर्श पर चलना क्यों कठिन होता है? इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र बारह दशमलव एक दिखाया गया है। इसमें यह बताया गया है कि जब कोई लड़का किसी केले के छिलके पर कदम रखता है तो वो गिर पड़ता है। इस अध्याय में आप इसी प्रकार के प्रश्नों के उत्तर पाएँगे। बारह दशमलव एक, घर्षण बल। क्रियाकलाप बारह दशमलव एक। मेज पर रखी किसी पुस्तक, चित्र बारह दशमलव दो ए को धीरे से धकेलिए। आप ये देखेंगे कि कुछ दूरी चलकर ये रुक जाती है। इसी क्रियाकलाप को विपरीत दिशा में बल लगाकर दोहराइए। चित्र बारह दशमलव दो बी। क्या इस बार भी पुस्तक रुक जाती है? क्या आप इसका स्पष्टीकरण सोच सकते हैं? क्या हम ये कह सकते हैं कि पुस्तक की गति का विरोध करने के लिए उस पर कोई बल लगना चाहिए? इस बल को घर्षण बल कहते हैं। चित्र बारह दशमलव दो ए तथा बी। इन दोनों में यह दिखाया गया है कि घर्षण पुस्तक तथा फर्श के पृष्ठों की सापेक्ष गति का विरोध करता है। पृष्ठ एक सौ सैंतालीस।
आपने देखा कि यदि आप बाईं दिशा में बल लगाते हैं तो घर्षण दाईं दिशा में कार्य करता है। यदि आप दाईं दिशा में बल लगाते हैं तो घर्षण बाईं दिशा में कार्य करता है। दोनों स्थितियों में घर्षण पुस्तक की गति का विरोध करता है। घर्षण बल सदैव ही लगाए गए बल का विरोध करता है। इस क्रियाकलाप में घर्षण बल पुस्तक तथा मेज के पृष्ठों के बीच कार्य करता है। क्या सभी पृष्ठों पर समान घर्षण बल लगता है? क्या यह पृष्ठों के चिकनेपन पर निर्भर करता है? आइए पता लगाएँ। बारह दशमलव दो, घर्षण को प्रभावित करने वाले कारक। क्रियाकलाप बारह दशमलव दो। किसी ईंट के चारों ओर एक डोरी बांधिए। ईंट को कमानीदार तुला द्वारा खींचिए। चित्र बारह दशमलव तीन। आपको कुछ बल लगाना पड़ता है। जैसे ही ईंट गति करना आरंभ करे, कमानीदार तुला का पाठ्यांक लीजिए। इससे आपको उस घर्षण बल की माप प्राप्त होगी जो ईंट तथा फर्श के पृष्ठों के बीच लगता है। चित्र बारह दशमलव तीन। इस चित्र में यह दिखाया गया है कि कमानीदार तुला द्वारा ईंट को खींचा जा रहा है। अब ईंट पर पॉलीथीन का टुकड़ा लपेटिए और क्रियाकलाप को दोहराइए। क्या आप उपरोक्त दोनों स्थितियों में कमानीदार तुला के पाठ्यांकों में कोई अंतर पाते हैं? इस अंतर का क्या कारण हो सकता है? ईंट पर जूट का एक टुकड़ा लपेटकर इस क्रियाकलाप को दोहराइए। आपने क्या पाया? कमानीदार तुला। कमानीदार तुला वो युक्ति है जिसके द्वारा किसी वस्तु पर लगने वाले बल को मापा जाता है। इसमें एक कुंडलित कमानी होती है जिसमें बल लगाने पर प्रसार हो जाता है। कमानी के इस प्रसार की माप इसके अंशांकित पैमाने पर चलने वाले संकेतक द्वारा की जाती है। पैमाने के पाठ्यांक द्वारा बल का परिमाण प्राप्त होता है। क्रियाकलाप बारह दशमलव तीन।
किसी चिकने फर्श अथवा किसी मेज पर कोई आनत समतल बनाइए। इसके लिए आप ईंटों के सहारे रखा कोई लकड़ी का तख्ता उपयोग कर सकते हैं। चित्र बारह दशमलव चार ए। आनत समतल के किसी बिंदु ए पर पेन से कोई चिन्ह अंकित कीजिए। अब कोई पेंसिल सेल इस बिंदु से नीचे लुढ़कने दीजिए। रुकने से पूर्व ये मेज पर कितनी दूरी तय करता है, इस दूरी को नोट कीजिए। अब मेज पर कोई कपड़ा बिछा दीजिए। ये सुनिश्चित कीजिए कि कपड़े में सिलवट न हो। इस क्रियाकलाप को फिर कीजिए। चित्र बारह दशमलव चार बी, पृष्ठ 148। मेज पर रेत की पतली परत बिछाकर इस क्रियाकलाप को दोहराइए। समस्त क्रियाकलाप में आनत समतल का ढलान समान रखिए। इस पृष्ठ पर बाईं ओर चित्र 12.4 ए व बी दिखाए गए हैं। इन दोनों चित्रों के माध्यम से यह बताया गया है कि पेंसिल सेल विभिन्न पृष्ठों पर भिन्न-भिन्न दूरियाँ तय करता है। किस स्थिति में पेंसिल सेल द्वारा तय की गई दूरी सबसे कम है? सेल द्वारा हर बार तय की गई दूरियाँ भिन्न-भिन्न क्यों होती हैं? इसका कारण जानने का प्रयास कीजिए। अपने परिणाम पर चर्चा कीजिए। क्या सेल द्वारा चली दूरी जिस पृष्ठ पर वो चलता है उसकी प्रकृति पर निर्भर करती है? क्या पेंसिल सेल के पृष्ठ का चिकनापन भी चली गई दूरी को प्रभावित करता है? बूझो ने कहा, मैं इस क्रियाकलाप को सेल पर रेगमाल का टुकड़ा लपेट कर करूँगा। घर्षण संपर्क में आने वाले दो पृष्ठों की अनियमितताओं के कारण होता है। ऐसे पृष्ठ जो देखने में बहुत चिकने लगते हैं, उनमें भी बहुत सारी सूक्ष्म अनियमितताएँ होती हैं। चित्र बारह दशमलव पाँच। दो पृष्ठों की अनियमितताएँ एक दूसरे के भीतर धंस जाती हैं। जब हम एक पृष्ठ पर दूसरे पृष्ठ को गति कराने का प्रयास करते हैं तो हमें इस Anth Bandhan इंटरलॉकिंग पर पार पाने के लिए कुछ बल लगाना पड़ता है।
खुरदरे रुक्ष पृष्ठों पर ये अनियमितताएँ अधिक संख्या में होती हैं। अतः यदि पृष्ठ रुक्ष हो तो घर्षण बल अधिक होता है। इस पृष्ठ पर 12.5 दर्शाया गया है। इस चित्र के माध्यम से पृष्ठीय अनियमितताएँ दिखाई गई हैं। इस चित्र में नीले रंग में पुस्तक का पृष्ठ और भूरे रंग में मेज का पृष्ठ दिखाया गया है। पृष्ठ एक सौ उनचास। हमने ये सीखा कि दो पृष्ठों के बीच अनियमितताओं के Anth Bandhan के कारण घर्षण होता है। स्पष्ट है कि यदि पृष्ठों को बलपूर्वक दबाएँ तो घर्षण में वृद्धि हो जाएगी। इसका अनुभव आप किसी चटाई को उस समय खींचकर कर सकते हैं जब उस पर कोई व्यक्ति नहीं बैठा है तथा जब कोई व्यक्ति उस पर बैठा हो। इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में चित्र 12.6 दर्शाया गया है। इस चित्र के माध्यम से यह बताया गया है कि बॉक्स को गतिमान रखने के लिए लगातार धकेलना पड़ता है। अपने उस अनुभव को याद कीजिए, जब पिछली बार आपने किसी भारी बॉक्स को एक स्थान से दूसरे स्थान पर सरकाया था। चित्र 12.6 यदि आपको इस प्रकार का कोई अनुभव नहीं है तो अब इस प्रकार का अनुभव कीजिए। कौन सा कार्य आसान है? विराम अवस्था से किसी बॉक्स को गतिशील कराना अथवा किसी गतिशील बॉक्स को उसी दिशा में सरकाना। किसी रुकी हुई वस्तु को विराम से गति प्रारंभ करने की स्थिति में घर्षण पर पार पाने के लिए वस्तु पर लगाया जाने वाला बल स्थैतिक घर्षण की माप होती है। इसके विपरीत, किसी वस्तु को उसी चाल से गतिशील रखने के लिए आवश्यक बल उसके सर्पी घर्षण की माप होती है। जब बॉक्स सरकना आरंभ कर देता है तो उसके पृष्ठ के संपर्क बिंदुओं को उतना समय नहीं मिल पाता कि वे फर्श के संपर्क बिंदुओं में धंस सकें। अतः सर्पी घर्षण स्थैतिक घर्षण से कुछ कम होता है। इसीलिए किसी बॉक्स में गति आरंभ करने की अपेक्षा पहले से ही गतिमान बॉक्स की गति बनाए रखना सरल होता है। बारह दशमलव तीन, घर्षण, हानिकारक परंतु अनिवार्य।
अब अपने कुछ अनुभवों को याद कीजिए। किसी कांच के गिलास अथवा किसी कुल्हड़ में से किसे पकड़े रखना आसान है? मान लीजिए किसी गिलास का बाहरी पृष्ठ चिकना है तथा उस पर पकाने के तेल की परत चढ़ी है तो क्या उसे हाथ में पकड़ना आसान होगा अथवा कठिन हो जाएगा? जरा सोचिए। यदि घर्षण न हो तो क्या आपके लिए गिलास को पकड़े रखना संभव हो पाएगा? ये भी याद कीजिए कि मार्बल के गीले फर्श अथवा कीचड़ वाली पगडंडी पर चलना कितना कठिन होता है। क्या आप घर्षण न होने की स्थिति में चलने की कल्पना कर सकते हैं? यदि घर्षण न हो तो आप पेन अथवा पेंसिल से नहीं लिख सकते। जब आपके शिक्षक चाक से श्याम पट्ट पर लिखते हैं तो श्याम पट्ट का रुक्ष पृष्ठ रगड़ द्वारा चाक के कुछ कणों को उतार देता है, जो श्याम पट्ट से चिपक जाते हैं और इस प्रकार श्याम पट्ट पर आपको लिखावट दिखाई देती है। इस पृष्ठ पर चित्र 12.7 दर्शाया गया है। इस चित्र के माध्यम से यह बताया गया है कि घर्षण के कारण दीवार में कील गड़ जाती है। पृष्ठ 150। यदि सड़क तथा वाहन के टायरों के बीच घर्षण न होता तो उन वाहनों की न तो गति आरंभ की जा सकती थी, न ही उन्हें रोका जा सकता था और न ही दिशा परिवर्तित की जा सकती थी। यदि कोई वस्तु गति आरंभ कर दे तो वो कभी नहीं रुकेगी, यदि वहाँ घर्षण न हो। आप दीवार में कील नहीं ठोंक पाते। चित्र 12.7 अथवा धागे में गांठ नहीं बाँध पाते। घर्षण के बिना कोई भवन निर्माण नहीं हो सकता था। इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में चित्र 12.8 दिखाया गया है। इस चित्र के माध्यम से यह बताया गया है कि घर्षण के कारण जूतों के तले घिस जाते हैं। इसके विपरीत घर्षण हानिकारक भी है। घर्षण के कारण वस्तुएँ घिस जाती हैं, चाहे वो पेंच, Ball Bearing अथवा जूतों के सोल ही क्यों ना हो। चित्र 12.8।
आपने रेलवे स्टेशनों पर पैदल ऊपरी पुलों की घिसी-पिटी सीढ़ियाँ देखी होंगी। घर्षण से ऊष्मा भी उत्पन्न हो सकती है। कुछ मिनट तक अपनी हथेलियों को तेज़ी से एक दूसरे के साथ रगड़िए। चित्र बारह दशमलव नौ। आप क्या अनुभव करते हैं? जब आप माचिस की तीली को किसी रुक्ष पृष्ठ से रगड़ते हैं तो वो आग पकड़ लेती है। चित्र बारह दशमलव एक शून्य। आपने ये देखा होगा कि विद्युत मिक्सर को कुछ मिनट तक चलाने पर उसका जार गर्म हो जाता है। आप ऐसे बहुत से उदाहरण दे सकते हैं जिनमें घर्षण द्वारा ऊष्मा उत्पन्न होती है। वास्तव में जब हम किसी मशीन का उपयोग करते हैं तो घर्षण से उत्पन्न ऊष्मा के कारण अत्यधिक ऊर्जा नष्ट हो जाती है। इस अनुभाग में हम घर्षण को कम करने के उपायों पर चर्चा करेंगे। इस पृष्ठ पर ऊपर चित्र 12.9 दिखाया गया है। इसके माध्यम से यह बताया गया है कि हाथों को रगड़ने पर आप गर्मी अनुभव करते हैं। इसके नीचे चित्र 12.10 दिखाया गया है। इसके माध्यम से यह बताया गया है कि घर्षण के कारण माचिस की तीली को रगड़ने पर वो आग पकड़ लेती है। पृष्ठ एक सौ इक्यावन। बारह दशमलव चार, घर्षण बढ़ाना तथा घटाना। पिछले अनुभाग में आपने देखा कि कुछ परिस्थितियों में घर्षण वांछनीय होता है। क्या आपने कभी यह सोचा है कि आपके जूतों की तली खांचेदार क्यों है? चित्र बारह दशमलव एक एक ए। खांचे जूतों की फर्श से पकड़ बनाते हैं, जिसके कारण आप चलते समय सुरक्षित रहते हैं। इसी प्रकार कारों, ट्रकों तथा बुलडोजरों के टायर भी खांचेदार होते हैं, जिससे सड़क से उनकी पकड़ अच्छी बनती है। चित्र बारह दशमलव एक एक ए। जूते तथा चित्र बारह दशमलव एक एक बी। टायरों की तलियों को खांचेदार बनाकर घर्षण अधिक किया जाता है। स्वचालित वाहनों तथा साइकिलों की ब्रेक प्रणालियों में ब्रेक पैडों का उपयोग करके हम जानबूझकर घर्षण में वृद्धि करते हैं। जब आप कोई साइकिल चलाते हैं तो उसके ब्रेक पैड पहिए को स्पर्श नहीं करते। परंतु जब आप ब्रेक लीवर को दबाते हैं तो ये पैड घर्षण के कारण रिम की गति को रोक देते हैं और पहिया गति करना बंद कर देता है।
आपने यह देखा होगा कि कबड्डी के खिलाड़ी अपने हाथों पर मिट्टी रगड़ते हैं ताकि वे अपने प्रतिद्वंद्वी को अच्छी तरह पकड़ सकें। व्यायामी, जिम्नास्ट अपने हाथों पर कोई रुक्ष पदार्थ लगा लेते हैं ताकि घर्षण में वृद्धि करके अच्छी पकड़ बना सकें। यद्यपि कुछ अन्य स्थितियों में घर्षण अवांछनीय होता है, अतः हम उसे कम करना चाहेंगे। कैरम बोर्ड पर आप महीन पाउडर क्यों छिड़कते हैं? चित्र बारह दशमलव एक दो। आपने ये नोट किया होगा कि जब हम दरवाजों के कब्जों, चूलों में तेल की कुछ बूंदें डालते हैं तो दरवाज़ा सहज ही घूमने लगता है। साइकिल तथा मोटर के मैकेनिक मिस्त्री इन मशीनों के गतिशील भागों के बीच ग्रीज लगाते हैं। इन सभी परिस्थितियों में हम दक्षता में वृद्धि के लिए घर्षण को कम करते हैं। जब तेल, ग्रीस अथवा ग्रेफाइट को किसी मशीन के गतिशील पुर्जों यानी भागों के बीच लगाते हैं तो वहाँ इनकी एक पतली परत बन जाती है तथा गतिशील पृष्ठ सीधे ही एक दूसरे को रगड़ नहीं पाते। चित्र बारह दशमलव एक तीन। इस पृष्ठ पर बीच में चित्र बारह दशमलव एक दो दिखाया गया है। इसके माध्यम से यह बताया गया है कि घर्षण कम करने के लिए कैरम बोर्ड पर पाउडर छिड़का गया है। इस प्रकार अनियमितताओं का Anth Bandhan का अंतःपाशन काफ़ी सीमा तक दूर हो जाता है। गति सहज बन जाती है। घर्षण कम करने वाले पदार्थों को Snehak कहते हैं। कुछ मशीनों में Snehak के रूप में तेल का उपयोग न करने की सलाह दी जाती है। वहाँ पर घर्षण कम करने के लिए गतिशील पुर्जों के बीच वायु की गद्दी का उपयोग किया जाता है। इस पृष्ठ पर नीचे चित्र बारह दशमलव एक तीन दिखाया गया है। इस चित्र के माध्यम से Snehak का प्रभाव दर्शाया गया है। आप देख सकते हैं इस चित्र में भूरे रंग की सतह एक है, बादामी रंग की चिकनाई है और नीले रंग की है सतह दो। पृष्ठ एक सौ बावन।
बूझो ने पूछा, क्या हम पृष्ठों पर पॉलिश करके अथवा अत्यधिक मात्रा में Snehak पदार्थों का उपयोग करके घर्षण को घटाकर शून्य कर सकते हैं? पहेली ने कहा, घर्षण कदापि पूर्णतः समाप्त नहीं हो सकता है। कोई पृष्ठ पूर्णतः चिकना नहीं होता, उसमें कुछ अनियमितताएँ अवश्य होती हैं। बारह दशमलव पाँच। पहिए घर्षण कम कर देते हैं। आपने अटैचियों तथा अन्य भारी सामानों, असबाबों पर रोलर जड़े देखे होंगे। ऐसे सामानों को कोई छोटा बच्चा भी आसानी से खींच सकता है। चित्र बारह दशमलव एक चार। ऐसा क्यों होता है? आइए पता लगाएँ। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र बारह दशमलव एक चार दिखाया गया है। इसके माध्यम से यह बताया गया है कि लोटन घर्षण कम कर देता है। क्रियाकलाप बारह दशमलव चार। बेलनाकार आकृति की कुछ पेंसिलें लीजिए। इन्हें मेज पर एक दूसरे के समांतर रखिए। इनके ऊपर कोई मोटी पुस्तक रखिए। चित्र बारह दशमलव एक पाँच। अब पुस्तक को धकेलिए। आप ये पाएँगे कि पुस्तक के गतिशील होने पर पेंसिल लुढ़कती है। पेंसिल की इस प्रकार की गति को लोटनिक गति कहते हैं। क्या आप ये अनुभव करते हैं कि पुस्तक को सरकाने की तुलना में इस प्रकार गतिशील कराने से घर्षण कम हो गया है? क्या आपने भारी मशीनों को उनके नीचे लकड़ी के लट्ठे रखकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाते देखा है? चित्र बारह दशमलव एक पाँच। इस चित्र के माध्यम से रोलरों पर पुस्तक की गति को दर्शाया गया है। जब एक वस्तु किसी दूसरी वस्तु के पृष्ठ पर लुढ़कती है तो उसकी गति के प्रतिरोध को Lotnik Gharshan कहते हैं। लोटन घर्षण कम कर देता है। किसी वस्तु को दूसरी वस्तु पर सरकने की तुलना में लोटन करना सदैव आसान होता है। यही कारण है कि रोलर जड़ा सामान खींचना सुविधाजनक होता है। क्या अब आप ये समझ सकते हैं कि पहिए के आविष्कार को मानव जाति की महानतम खोजों में क्यों गिना जाता है?
क्योंकि Lotnik Gharshan Sarpi Gharshan से कम होता है, इसलिए अधिकांश मशीनों में सर्पण को Ball Bearing के उपयोग द्वारा लोटन में प्रतिस्थापित किया जाता है। छत के पंखों तथा साइकिलों में धुरी तथा नाभि यानी हब के बीच Ball Bearing का उपयोग इसके सामान्य उदाहरण हैं। चित्र बारह दशमलव एक छह, पृष्ठ एक सौ तिरपन। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर चित्र बारह दशमलव एक छह दर्शाया गया है। इस चित्र के माध्यम से यह बताया गया है कि Ball Bearing घर्षण कम कर देते हैं। बारह दशमलव छह, Taral Gharshan. आप जानते हैं कि वायु अत्यंत हल्की तथा विरल होती है, फिर भी इससे होकर गति करने वाली वस्तुओं पर वायु घर्षण बल लगाती है। इसी प्रकार जल तथा अन्य द्रव भी इनसे होकर गति करने वाली वस्तुओं पर घर्षण बल लगाते हैं। विज्ञान में गैसों तथा द्रवों को एक ही नाम तरल दिया गया है। अतः हम कह सकते हैं कि तरल इनसे होकर गति करने वाली वस्तुओं पर घर्षण बल लगाते हैं। तरलों द्वारा लगाए गए घर्षण बल को Karshan भी कहते हैं। किसी तरल पर लगने वाला घर्षण बल उसकी तरल की सापेक्ष गति पर निर्भर करता है। घर्षण बल वस्तु की आकृति तथा तरल की प्रकृति पर भी निर्भर करता है। स्पष्ट है कि जब वस्तुएँ किसी तरल में गति करती हैं तो उन्हें उन पर लगे घर्षण बल पर पार पाना होता है। इस प्रक्रिया में उनकी ऊर्जा का क्षय होता है। अतः घर्षण को कम से कम करने के लिए प्रयास किए जाते हैं। अतः वस्तुओं को विशिष्ट आकृतियाँ दी जाती हैं। आपके विचार से वैज्ञानिकों को इन विशिष्ट आकृतियों के बारे में कहाँ से संकेत प्राप्त होते हैं? वास्तव में उन्हें ये संकेत प्रकृति से मिलते हैं। पक्षी तथा मछलियाँ तरल में गति करते हैं। उनके शरीर का विकास इस प्रकार हुआ होगा कि तरल में गति करते समय घर्षण पर पार पाने में उनकी ऊर्जा का क्षय यथासंभव कम हो। आपने इन आकृतियों के बारे में कक्षा छह में अध्ययन किया था। वायुयान की आकृति को सावधानी पूर्वक देखिए। चित्र बारह दशमलव एक सात। क्या आप इसकी आकृति तथा किसी पक्षी की आकृति में कोई समानता पाते हैं? वास्तव में सभी वाहनों के डिजाइन इस प्रकार बनाए जाते हैं कि Taral Gharshan कम हो जाए।
इस पृष्ठ पर सबसे नीचे चित्र 12.17 दर्शाया गया है। इस चित्र के माध्यम से यह बताया गया है कि एक हवाई जहाज़ और पक्षी की आकृति में समानता होती है। पृष्ठ एक सौ चौवन। प्रमुख शब्द, Ball Bearing, Karshan, Taral Gharshan घर्षण, Anth Bandhan, Snehak, Lotnik Gharshan, Sarpi Gharshan, स्थैतिक घर्षण। आपने क्या सीखा? घर्षण संपर्क में रखे दो पृष्ठों के बीच सापेक्ष गति का विरोध करता है। ये दोनों पृष्ठों पर कार्य करता है। घर्षण संपर्क के दो पृष्ठों की प्रकृति पर निर्भर करता है। दिए गए पृष्ठों के युगल के लिए घर्षण इन पृष्ठों के चिकनेपन की अवस्था पर निर्भर करता है। घर्षण इस बात पर निर्भर करता है कि दो पृष्ठ एक दूसरे को कितने बलपूर्वक दबाते हैं। स्थैतिक घर्षण तब कार्य करना आरंभ करता है जब हम किसी वस्तु को उसकी विराम की स्थिति से गति में लाने का प्रयास करते हैं। सर्पी घर्षण तब कार्य करना आरंभ करता है जब कोई वस्तु किसी अन्य वस्तु पर सर्पी गति करती है। सर्पी घर्षण स्थैतिक घर्षण से कम होता है। घर्षण हमारे बहुत से क्रियाकलापों के लिए महत्वपूर्ण होता है। किसी पृष्ठ को रुक्ष बनाकर घर्षण बढ़ाया जा सकता है। जूतों की तली तथा वाहनों के टायर घर्षण बढ़ाने के लिए खांचेदार बनाए जाते हैं। कभी-कभी घर्षण अवांछनीय होता है। Snehak लगाकर घर्षण को कम किया जा सकता है। जब कोई वस्तु किसी अन्य वस्तु पर लोटन करती है तो Lotnik Gharshan कार्य करना आरंभ करता है। Lotnik Gharshan सर्पी घर्षण की अपेक्षा कम होता है। कई मशीनों में Ball Bearing का उपयोग करके घर्षण को कम किया जाता है। तरल में गति करने वाली वस्तुओं को उचित आकृति प्रदान करके घर्षण बल को कम किया जा सकता है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे एक पहेली लिखी गई है। आपके लिए एक पहेली। कुछ स्थितियों में मैं गति का विरोध करता हूँ। यद्यपि मैं गति को संभव बनाता हूँ, परंतु मैं सापेक्ष गति का सदा विरोध करता हूँ। दो गतिमान पृष्ठों के बीच लगाइए वहाँ कुछ Snehak, वहाँ बन जाता हूँ मैं छोटा। बनाइए गतिमान पृष्ठों को रुक्ष, बना देता हूँ मैं गति को कठिन। मैं हो सकता हूँ स्थैतिक, सर्पी अथवा लोटनिक, परंतु जब भी होते हैं दो पृष्ठ गतिमय, होता मैं हूँ सदैव वहाँ। बताओ मैं हूँ कौन? पृष्ठ 155। अभ्यास एक। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क। घर्षण एक दूसरे के संपर्क में रखी दो वस्तुओं के पृष्ठों के बीच रिक्त स्थान का विरोध करता है। ख। घर्षण पृष्ठों के रिक्त स्थान पर निर्भर करता है। ग। घर्षण से रिक्त स्थान उत्पन्न होती है। घ। कैरम बोर्ड पर पाउडर छिड़कने से घर्षण रिक्त स्थान हो जाता है। ड। सर्पी घर्षण स्थैतिक घर्षण से रिक्त स्थान होता है। दो। चार बच्चों को लोटनिक, स्थैतिक तथा सर्पी घर्षण के कारण बलों को घटते क्रम में व्यवस्थित करने के लिए कहा गया। उनकी व्यवस्था नीचे दी गई है। सही व्यवस्था का चयन कीजिए। क। लोटनिक, स्थैतिक, सर्पी। ख। लोटनिक, सर्पी, स्थैतिक। ग। स्थैतिक, सर्पी, लोटनिक। घ। सर्पी, स्थैतिक, लोटनिक। तीन। आलीदा अपनी खिलौना कार को संगमरमर के सूखे फर्श, संगमरमर के गीले फर्श, फर्श पर बिछे समाचार पत्र तथा तौलिए पर चलाती है। कार पर विभिन्न पृष्ठों द्वारा लगे घर्षण बल का बढ़ता क्रम होगा। क। संगमरमर का गीला फर्श, संगमरमर का सूखा फर्श, समाचार पत्र, तौलिया। ख। समाचार पत्र, तौलिया, संगमरमर का सूखा फर्श, संगमरमर का गीला फर्श। ग। तौलिया, समाचार पत्र, संगमरमर का सूखा फर्श, संगमरमर का गीला फर्श। घ। संगमरमर का गीला फर्श, संगमरमर का सूखा फर्श, तौलिया, समाचार पत्र। चार। मान लीजिए आप अपने डेस्क को थोड़ा झुकाते हैं।
उस पर रखी कोई पुस्तक नीचे की ओर सरकना आरंभ कर देती है। इस पर लगे घर्षण बल की दिशा दर्शाइए। पाँच। मान लीजिए दुर्घटनावश साबुन के पानी से भरी बाल्टी संगमरमर के किसी फर्श पर उलट जाए। इस गीले फर्श पर आपके लिए चलना आसान होगा या कठिन? अपने उत्तर का कारण बताइए। छह। खिलाड़ी कीलदार जूते यानी स्पाइक्स क्यों पहनते हैं? व्याख्या कीजिए। सात। इकबाल को हल्की पेटिका धकेलनी है तथा सीमा को उसी फर्श पर भारी पेटिका धकेलनी है। कौन अधिक घर्षण बल अनुभव करेगा और क्यों? आठ। व्याख्या कीजिए, सर्पी घर्षण स्थैतिक घर्षण से कम क्यों होता है? नौ। वर्णन कीजिए, घर्षण किस प्रकार शत्रु एवं मित्र दोनों है? दस। वर्णन कीजिए, तरल में गति करने वाली वस्तुओं की आकृति विशेष प्रकार की क्यों बनाते हैं? पृष्ठ 156। विस्तारित अधिगम, क्रियाकलाप एवं परियोजनाएँ। एक, आपकी रुचि के खेल में घर्षण की क्या भूमिका है? इस खेल के कुछ ऐसे चित्र एकत्र कीजिए जिसमें खेलते समय घर्षण या तो सहायता कर रहा है अथवा विरोध कर रहा है। अपनी कक्षा के बुलेटिन बोर्ड पर इन चित्रों को उचित शीर्षक सहित प्रदर्शित कीजिए। दो, कल्पना कीजिए कि घर्षण यकायक समाप्त हो जाए। इससे जीवन किस प्रकार प्रभावित होगा? ऐसी दस परिस्थितियों की सूची बनाइए। तीन, किसी ऐसी दुकान पर जाइए जहाँ खेलों के जूते मिलते हैं। विभिन्न खेलों के जूतों की तलियों का प्रेक्षण कीजिए। अपने प्रेक्षणों का वर्णन कीजिए। चार, एक खिलौना बनाइए। माचिस की एक खाली डिब्बी लीजिए। इसकी ट्रे निकालिए। चित्र में दर्शाए अनुसार किसी बॉल पेन की अनुपयोगी रीफिल लेकर उसे ट्रे की चौड़ाई के बराबर काटिए। रीफिल को चित्र 12.18 में दर्शाए अनुसार दो पिनों की सहायता से ट्रे के ऊपरी भाग में जड़िए।
ट्रे के सम्मुख फलकों पर छिद्र बनाइए। ये सुनिश्चित कीजिए कि छिद्र इतने बड़े हों कि धागे को छिद्रों से आसानी से गुजारा जा सके। एक मीटर लंबा धागा लेकर उसे चित्र में दर्शाए अनुसार छिद्रों से गुजारिए। धागे के दोनों सिरों पर मनके बाँध दीजिए ताकि वो ट्रे के छिद्रों से बाहर न निकल सके। अब ट्रे में माचिस की डिब्बी का ढक्कन लगा दीजिए। माचिस की डिब्बी को धागे से लटकाइए, धागा ढीला छोड़ दीजिए। माचिस की डिब्बी गुरुत्व बल के कारण नीचे गिरना आरंभ कर देती है। अब धागे को कस दीजिए और प्रेक्षण कीजिए क्या होता है। अपने प्रेक्षण की व्याख्या कीजिए। क्या आप इस घटना का घर्षण से संबंध स्थापित कर सकते हैं? चित्र बारह दशमलव एक आठ। यहाँ दी गई वेबसाइट पर आप संबंधित विषय पर और अधिक अध्ययन कर सकते हैं। H T T P dot dot W W W dot school dash for dash champions dot com slash science slash friction dot H T M H T T P slash slash hyperphysics dot P H Y dash A S T R dot G S U dot E D U slash H base slash F I R C T two dot H T M L. इसी के साथ 18 अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय 12 यहाँ समाप्त हुआ। वाचक बाबला कोछड़।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग कुसुम लता, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.